नमस्ते दोस्तों, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक सिंपल सा मंगलसूत्र बनाएंगे। उसके लिए लिया है मैंने बड़े साइज़ का काला मोती, ये शाइनिंग वाला काला मोती है। सोने का लॉकेट लिया है मैंने, ये पान के पत्ते के जैसा वाला लॉकेट है। पेच लिया है मैंने, फिरकी या पेच कह सकते हैं। सोने की मोती ली है मैंने, आप देख सकते हैं इसकी साइज़, ये थोड़ी बड़ी साइज़ की है। आठ सोने की मोती लिए है मैंने और मंगलसूत्र गूंथने का धागा लिया है। आप देख सकते हैं ये बहुत ही महीन होता है ये धागा, प्लास्टिक टाइप का। और सुई लिया है, मंगलसूत्र गूंथने की सुई है ये, ये भी बहुत महीन होती है। अब धागे में से मैंने रील में से धागे को काट लिया है मैंने। मैंने दस फीट का धागा लिया है। बहुत सारे हमारे दोस्त सवाल करते हैं कि हमें कितना धागा लेना है, उसका मेज़रमेंट पे पूछते हैं। तो मैं बता दे रही हूँ कि हर मंगलसूत्र का साइज़ के हिसाब से धागा लेना पड़ता है, आपको कितना बड़ा रखना है, कितना छोटा रखना है। तो मैंने इसके लिए दस फीट का लिया है। पहले दोहरा मोड़ लिया है मैंने धागे को, फिर इसको हम चौहरा मोड़ लेंगे। आप देख सकते हैं इस तरह से। चौहरा मोड़ने के बाद फिर से हम इसको एक बार और मोड़ेंगे और इसके आठ तह हो जाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसके आठ तह बनाए हैं, क्योंकि मोतियों का छेद बड़ा है तो आसानी से चला जाएगा धागे में। और जहाँ से मुड़ रहा है वहीं से वहीं हम सुई बांधेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पे हम सुई बांधेंगे। मैंने सुई में रील के धागे को लगा लिया है, सिलाई वाले धागे को लगाया है मैंने सुई में। अब इस तरह से आप देख सकते हैं हम बांध लेंगे धागे में, मंगलसूत्र गूंथने के धागे में इस तरह सुई को, सुई के धागे को बांध लेंगे। और एक साइड में जहाँ दूसरा साइड आप देख सकते हैं इस तरह से बांध लेंगे हम। अब इधर धागा मैंने बांध लिया, अब हम दूसरे साइड में गांठ लगाएंगे। ये धागा जल्दी फंस जाता है, इसलिए ध्यानपूर्वक करना पड़ता है इसको। आप देख सकते हैं अब इस साइड में जिधर थोड़ा कटा हुआ भाग भी है, इधर हम गांठ लगाएंगे इस तरह से। बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स हमसे सवाल करते हैं कि हमें धागा कितना लेना है, कैसा धागा यूज़ करें। तो मैं आपको बता दूं कि धागा हर मंगलसूत्र का के साइज़ के हिसाब से लेना पड़ता है, कितना बड़ा रखना है, कितना छोटा रखना है, कितना मोटा रखना है, तो उसके हिसाब से मोतियों का छेद कैसा है। अब इसको हम काट लिया, मैंने काट लिया इसको। मोतियों का छेद कैसा है उस हिसाब से धागा रखना पड़ता है, लंबाई के हिसाब से भी, मंगलसूत्र की लंबाई के हिसाब से भी धागा रखना पड़ता है। अब इसको सेक लूँगी मैं।
आप देख सकते हैं। अगर आपके तरफ मंगलसूत्र गूंथने का धागा नहीं मिलता है तो आप रील के धागे का यूज़ करके भी बना सकते हैं, अगर आपके मोतियों का छेद मोटा हो तो, क्योंकि उस क्योंकि रील के धागे के बहुत सारे तह करने पड़ेंगे हमें, इसलिए अगर छेद मोटा रहेगा तभी उसमें जा पाएंगे वो धागे। और रील के धागे थोड़े कमज़ोर होते हैं, इसलिए हम आ, मैंने ये पेच लिया और पेच में यूज़ करने के लिए मैंने दो छोटे मोती लिए हैं। ये गांठ लगाने के बाद छोटे मोती को डाल के फिर पेच लगाएंगे तो इससे गांठ खुलती नहीं है। तो रील के धागे को हम ज़्यादा तह करेंगे तो इसलिए वो जल्दी टूटेगा नहीं, फिर भी उतना सेफ नहीं रहता है जितना ये प्लास्टिक टाइप का धागा है जो मंगलसूत्र गूंथने के लिए आता है, इसके इतना सेफ नहीं रहेगा। फिर भी हम अगर नहीं मिलता है ये धागा तो हम उसी धागे को यूज़ करेंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से मोती एक डाली, फिर एक पेच डालूंगी इसको। पेच का मुंह हमेशा बाहर की तरफ रहेगा, तो आप उससे भी बना सकते हैं, रील के धागे से भी बना सकते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं। धागा थोड़ा इधर उधर हो गया, उसको ठीक कर रही हूँ मैं इस तरह से। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए और मेरे चैनल को तो ज़रूर ज़रूर सब्सक्राइब करिए। आप देख सकते हैं ये मोती का छेद, ये मोती थोड़ा बड़े साइज़ का है क्योंकि ये धागा मोटा है, ज़्यादा मोटा हो गया है, तो इसमें थोड़ी मोटी साइज़ की ही जिसका छेद मोटा होगा वही मोती जा पाएगा। अब मैं ये मोती लूँगी, गिन गिन के मोती लूँगी मैं। मैं सबसे पहले बीस मोती डालूँगी, उसके बाद सोने की मोती डालूँगी। इस तरह से गिन गिन के हम मोती डाल लेंगे। ये बड़ी साइज़ की मोती है, आसानी से गिन सकते हैं इसको। और गिन के डालने से मंगलसूत्र छोटा बड़ा नहीं होता है, दोनों पार्ट एक बराबर होते हैं, एक साइज़ के होते हैं। अगर आपके कोई सवाल रहते हैं तो आप कमेंट्स करके बता सकते हैं, हम पूछ सकते हैं हमसे। और आपका कोई सुझाव रहे तो हमें बता सकते हैं कमेंट्स करके कि इसमें क्या कमी है या कुछ भी क्या सुधार करना चाहिए, आपको कैसा वीडियो पसंद है या कुछ भी आप कमेंट्स करके बता सकते हैं। इस तरह से आप देख सकते हैं मैं गूँथ रही हूँ। हमें आपके सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और लाइक करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि लाइक करने के पैसे नहीं लगते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ लाइक करिए मेरे वीडियो को। और मैं रंगोली का भी वीडियो बनाती हूँ, तो प्लीज़ फ्रेंड्स अगर पसंद आए तो आप रंगोली का भी वीडियो देख लीजिए और कमेंट्स करके बताइए उसमें क्या कमी है और क्या सुधार करना चाहिए या क्या आपको अच्छा लगा, ये कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। इस तरह से मैं मोतियों को गूँथ लूँगी। आप देख सकते हैं किस तरह से गूँथ रही हूँ मैं।
आप मंगलसूत्र गूंथने के धागे के जगह पे रील का धागा यूज़ करके बना सकते हैं और सेम पैटर्न यूज़ करिए, जैसे मैं सुई बांधी हूँ वैसा। अब यहाँ हम एक सोने की मोती डालेंगे। बीस बीस मैंने काले मोती डाले हैं, बड़े वाले काले मोती लिए हैं मैंने। इस तरह से आप देख सकते हैं। काले मोती डालूंगी इस तरह से। सॉरी, काले मोती डाल दिए मैंने इस तरह से। अब गोल्डन मोती डाला है मैंने। अब इस यहाँ पे मैंने तेरह काले मोती यूज़ किए हैं और फिर गोल्डन मोती यूज़ किया है मैंने। इस तरह से चार जगह हम गोल्डन मोती यूज़ करेंगे क्योंकि हमारे पास आठ गोल्डन मोती है तो एक साइड में चार गोल्डन मोती और एक साइड में चार गोल्डन मोती और बीच में लॉकेट ऐसे रहेगा। लॉकेट के दोनों साइड में चार चार गोल्डन मोती यूज़ करना है और हमें लंबाई के हिसाब से गोल्डन मोतियों को एडजस्ट करना है। ज़्यादा पीछे भी गोल्डन मोती लगा देने से वो पीछे चला जाता है तो दिखता नहीं है, फिर उतना अच्छा नहीं लगता है क्योंकि पीछे छिप जाता है सोना, तो हम थोड़ा आगे ही लगाएं। इसलिए मैंने पीछे के लिए बीस मोती यूज़ किए हैं मैंने काले वाले, और फिर उसके बाद गोल्डन मोती, फिर तेरह काले मोती, फिर गोल्डन मोती, फिर तेरह काले मोती। इस तरह से मैंने गूँथा है इसको, आप देख सकते हैं। और फिर से मैं एक गोल्डन मोती डाल रही हूँ। थोड़ा छेद पतला है गोल्डन मोती का और धागा के तह आठ है तो इस तरह थोड़ा वहाँ मोटा हो जा रहा है। आप देख सकते हैं इस तरह से करूँगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट्स करना मत भूलिए प्लीज़ फ्रेंड्स। अब मैंने यहाँ पे तीन जगह पे मैंने गोल्डन मोती यूज़ कर लिया और चौथे जगह पे मैं यूज़ करूँगी गोल्डन मोती और दो गोल्डन मोती और बीच में लॉकेट। इस तरह से यहाँ पे आप देख सकते हैं। चौथे जगह पे मैं एक गोल्डन मोती डालूंगी, फिर लॉकेट डालूंगी, फिर एक और गोल्डन मोती है वो डालूंगी। इस तरह से। इस तरह से डालूंगी गोल्डन मोती दोनों साइड में लॉकेट के। एक गोल्डन मोती उस साइड में हो जाएगा और एक गोल्डन मोती इस साइड में। अब चार गोल्डन मोती मैंने लॉकेट के उस साइड में यूज़ किया है, तो अब चार गोल्डन मोती लॉकेट के इस साइड में यूज़ करेंगे और वही पैटर्न यूज़ करेंगे इसमें भी। तेरह सौ तेरह काले मोती, फिर एक गोल्डन मोती, फिर तेरह काले मोती, फिर एक गोल्डन मोती, फिर तेरह काले मोती, फिर गोल्डन मोती और फिर इस, इसके बाद लास्ट में बीस मोती।
और उसके बाद पेच लगा देंगे, फिर हमारा मंगलसूत्र कंप्लीट हो जाएगा। एकदम सिंपल है गूँथना, आप घर पे गूँथ सकते हैं आसानी से, कहीं सुनार के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। पर हाँ, ये धागा मिले तो बहुत ही अच्छा रहेगा, ये मंगलसूत्र गूँथने का धागा, ये क्योंकि ये जल्दी टूटता नहीं है और ये सुई भी मिले तो बहुत अच्छी रहेगी, क्योंकि ये बहुत महीन होती है सुई। आप इसके जगह पे तुरपाई करने वाली सुई भी यूज़ कर सकते हैं, तुरपन वाली, वो भी बहुत महीन होती है। लेकिन अगर मंगलसूत्र के सॉरी मोतियों के छेद बड़े हो तो ही वो सुई जा पाएगी। इस तरह से मैंने देख देखिए मैंने गूँथ लिया और मैं अब पेच लगाऊंगी। सॉरी, पेच से पहले मैंने ये उसमें यूज़ करने वाली मोती डाल दी मैंने, जो मुझे पेच में यूज़ करना है, तो इसलिए मैं निकाल रही हूँ। ये मोती आसानी से निकल भी जाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अब मैं सबसे पहले पेच डालूँगी, उसके बाद वो छोटी मोती डालूँगी और गांठ लगाऊंगी। वो छोटी सॉरी छोटी मोती डालने की वजह से हमारी गांठ खुल खुलती नहीं है और गांठ अच्छे से बैठ जाती है, आप देख सकते हैं इस तरह से। और गांठ नहीं खुलती है तो हमारा मंगलसूत्र सेफ भी रहता है। अगर गांठ सरक जाए, नीचे खुल जाए खुल जाती है तो फिर वो मंगलसूत्र टूटने का भी डर रहता है। आप देख सकते हैं। अब मैं सुई को अलग कर लूँगी इसमें से और गांठ लगा लूँगी। ये धागा मोटा है तो दो ही या एक गांठ लगाएंगे हम अच्छे से। और गांठ लगाते हुए टाइम ध्यान रखेंगे कि बहुत टाइट, मतलब मोतियों को बहुत एक जगह टाइट करके नहीं गांठ लगाएंगे, थोड़ा ढीला ढीला कर लेंगे मोतियों को हम और थोड़ा ऊपर ही गांठ लगाएंगे ताकि मोतियों के बीच में थोड़ा थोड़ा गैप दे हम, कि बाद में ये धागा सिकुड़ता है तो फिर मोतियाँ एकदम टाइट हो जाती है और अकड़ जाती हैं, ऐंठन पड़ने लगती हैं। इसलिए मैं थोड़ा गांठ ऊपर ही लगा रही हूँ, आप देख सकते हैं इस तरह से। और मोतियों के बीच थोड़ा थोड़ा गैप भी चाहिए, क्योंकि पानी लगने के बाद ये इसमें धागा अगर गैप नहीं छोड़ते हैं, धागा थोड़ा बड़ा नहीं छोड़ते हैं तो ऐंठन पड़ने लगती है धागे में, मोतियों मोतियाँ एकदम कंजस्टेड हो जाती है, एक एक जगह पे एकदम सिकुड़ जाती हैं तो चिपक जाती हैं एकदम। मैंने गांठ लगा के सेक लिया इसको, सेक लेने से सेफ हो जाता है, खुलता नहीं है गांठ हमारा। आप देख सकते हैं इस तरह से। आप देखिए मैंने थोड़ा सा धागा ऊपर ही सॉरी गांठ ऊपर ही लगाया है ताकि धागा थोड़ा सा छूट जाए इस तरह से। अब हम पेच लगा लेंगे और आपको दिखाएंगे कैसा मंगलसूत्र तैयार हुआ है।
आप देख सकते हैं। देखिए, मैं थोड़ा थोड़ा इधर उधर एडजस्ट कर रही हूँ क्योंकि बहुत ही टाइट हो गया था एक एक पास कर कर के मोती सब। ये एक लॉकेट का मंगलसूत्र है, आप देख सकते हैं। अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट्स करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल मत भूलिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।